हम आज अध्याय तीन के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। तो हमारा पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो वो है Colrosh ka niya लिखिए एवं इसके अनुप्रयोगों का वर्णन कीजिए। कोलरॉस के Colrosh ka niya लिखिए एवं इसके अनुप्रयोगों का वर्णन कीजिए। और एक क्वेश्चन देखिए आप 2009, 15 और 17 में पूछा गया, 19 में भी आया था और 20 में भी आने की इसकी संभावना है। तो देख लेते हैं इसके आंसर क्या है। Colrosh ka niya, Colrosh नामक वैज्ञानिक ने Colrosh नामक वैज्ञानिक ने प्रबल विद्युत अपघट्यों और तुलनात्मक रूप से दुर्बल विद्युत अपघट्यों के लिए एक नियम दिया जिसे Colrosh के नियम के नाम से जाना जाता है। ठीक, तो देखिए इसका नियम क्या है Colrosh का। इस नियम के अनुसार अनंत तनुता पर किसी दुर्बल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता उन दो मानों का योग होती है जिसमें एक मान धनायन का तथा दूसरा मान ऋणायन का होता है। इसे निम्न प्रकार दर्शा सकते हैं। देखिए किस प्रकार दर्शा सकते हैं, लैम्डा अनंत एम बराबर लैम्डा अनंत सी प्लस लैम्डा अनंत ए, जहां लैम्डा अनंत एम बराबर अनंत तनुता पर मोलर चालकता, लैम्डा अनंत सी बना बराबर अनंत तनुता पर धनायन मतलब कैटायन की चालकता और लैम्डा अनंत ए बराबर अनंत तनुता पर ऋणायन एनायन की चालकता है। और इसके अनुप्रयोग क्या है Colrosh के नियम के अनुप्रयोग? पहला है अनंत तनुता पर किसी दुर्बल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता ज्ञात करने में, वियोजन की मात्रा की गणना में और वियोजन स्थिरांक का मान ज्ञात करने में, अल्प विलेय लवण की विलेयता ज्ञात करने में। और इसका न्यूमेरिकल पूछा जाता है जो, तो वो भी हम देख लेते हैं। इसमें दुर्बल विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं, एक उदाहरण दीजिए। वह विद्युत अपघट्य जिसका पूर्ण आयनन नहीं होता दुर्बल विद्युत अपघट्य कहलाता है, जैसे सोडियम वो अमोनियम हाइड्रोक्साइड। ठीक, तो इसमें न्यूमेरिकल है लिथियम ब्रोमाइड के जलीय विलयन की अनंत तनुता पर मोलर चालकता ज्ञात कीजिए। तो हमने देखा है Colrosh ने एक नियम दिया था अनंत तनुता पर किसी दुर्बल विद्युत अपघट्य की मोलर चालकता ज्ञात करने में, जिसमें एक मान धनायन का और एक ऋणायन का होता है। इसमें देखिए लिथियम ब्रोमाइड है, इसमें एक मान धनायन का है और ब्रोमाइड है जो ब्रोमीन, ये ऋणायन का मान है। तो दोनों मानों का योग होती है अनंत तनुता पर मोलर चालकता। तो दो मान हमें हमारे लिए यहाँ पे दिए गए हैं अड़तीस दशमलव सात सेकंड वर्ग सेंटीमीटर मोल इनवर्स एवं अठहत्तर दशमलव चालीस सेकंड वर्ग सेंटीमीटर मोल इनवर्स। ये लिथियम की है, ये ब्रोमाइड की है, ये वाली ये लिथियम की है और ये ब्रोमाइड की चालकता है। तो दोनों को हम जोड़ देते हैं। अनंत तनुता पर मोलर चालकता, तो देखिए लैम्डा अनंत यहाँ पे जो सी है वो मतलब प्लस की चालकता धनायन की, तो लिथियम है और यहाँ पे ब्रोमीन, तो दोनों की मान को जोड़ देते हैं। तो अड़तीस दशमलव सात प्लस अठहत्तर दशमलव चालीस, दोनों मानों को जोड़ दिया धनायन ऋणायन की चालकता को, तो यहाँ पे जो आंसर निकलेगा वो है एक सौ सत्रह दशमलव दस सेकंड वर्ग सेंटीमीटर मोल इनवर्स। ये अनंत तनुता पर मोलर चालकता ज्ञात हो जाएगी। एक न्यूमेरिकल और देख लेते हैं। प्रबल विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं?
वह विद्युत अपघट्य जिसका प्रत्येक सांद्रता पर पूर्ण आयनन हो जाता है प्रबल विद्युत अपघट्य कहलाता है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड। तो न्यूमेरिकल इसमें देख लेते हैं। बेरियम क्लोराइड के जलीय विलयन की अनंत तनुता पर मोलर चालकता ज्ञात कीजिए। तो जो बेरियम है ये प्लस है, प्लस का है, और जो क्लोराइड है वो माइनस का है। आयनन की आयनन चालकता क्रमशः एक सौ सत्ताईस दशमलव तीस सेकेंड वर्ग सेंटीमीटर मोल इनवर्स एवं छिहत्तर दशमलव पैंतीस सेकेंड वर्ग सेंटीमीटर मोल इनवर्स हैं। तो दोनों चालकताओं को हम जोड़ देते हैं। अनंत तनुता पर मोलर चालकता, ये धनायन की चालकता और ये ऋणायन की चालकता है, दोनों चालकताओं को जोड़ देते हैं। तो एक सौ सत्ताईस दशमलव तीस और प्लस दो गुणे कैसे आ गए, क्योंकि बेरिलियम पे प्लस चार्ज है, ये क्लोरीन के पास पहुंच जाता है इधर, तो दो का गुणा हो जाएगा और इसकी चालकता क्लोरीन की, दोनों चालकताओं को जोड़ देंगे तो राइट जो आंसर निकलेगा वो है दो सौ उन्यासी दशमलव अंठानवे सेकेंड वर्ग सेंटीमीटर मोल इनवर्स इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, ओम का नियम। ओम का नियम क्या है ये भी पूछा जाता है क्वेश्चन, तो हम ये भी देख लेते हैं, ये भी बहुत सरल क्वेश्चन है। ओम का नियम लिखिए। ओम नामक वैज्ञानिक ने किसी चालक के विभवांतर और धारा के मध्य संबंध दर्शाने वाला एक नियम दिया जिसे ओम के नियम के नाम से जाना जाता है। इस नियम के अनुसार किसी विद्युत अपघट्य में डूबे दो इलेक्ट्रोडों के मध्य बहने वाली धारा उनके मध्य लगाए गए विभवांतर के समानुपाती होती है। दो इलेक्ट्रोडों के मध्य बहने वाली धारा आई उनके मध्य लगाए गए विभवांतर भी के समानुपाती होती है, मतलब अनुक्रमानुपाती होती है। और जब ये समानुपाती का निशान हटेगा तो बराबर आएगा और यहाँ पे आर एक स्थिरांक है, जहाँ पे आर एक स्थिरांक है जिसे चालक का प्रतिरोध कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी, सेल स्थिरांक किसे कहते हैं? तो ये नहीं पूछा जाता, अब सेल स्थिरांक पूछा जाता है, सिर्फ इसकी डेफिनेशन ही पूछी जाती है। तो देख लेते हैं हम इसकी परिभाषा, सेल स्थिरांक किसे कहते हैं। सेल स्थिरांक क्या है? Cell constant. किसी विद्युत अपघट्य में डूबे दो इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी स्मॉल एल तथा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कैपिटल ए दोनों स्थिर होते हैं, अतः इनका अनुपात भी एक स्थिरांक के बराबर होता है जिसे सेल स्थिरांक कहते हैं। इसमें स्मॉल एक्स से प्रदर्शित करते हैं, स्मॉल एक्स बराबर small L upon capital A, और इसकी इकाई क्या है? सेंटीमीटर इनवर्स, सेल स्थिरांक की इकाई सेंटीमीटर इनवर्स। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट चालकता के ऊपर है हमारा। चालकताओं में से भी क्वेश्चन आता है, ये 2018 में आया, 19 में आया है। और देखिए तो देख लेते हैं tulyanki chamakta, मोलर चालकता जिसे आण्विक चालकता भी कहते हैं, और विशिष्ट चालकता, आण्विक चालकता, ये सबको देख लेते हैं डेफिनेशन बहुत ही सरल भाषा में। तो पहला हम लेते हैं विशिष्ट चालकता किसे कहते हैं और इसकी इकाई। विशिष्ट चालकता जिसे इंग्लिश में बोलते हैं स्पेशल कंडक्टिविटी। विशिष्ट प्रतिरोध मतलब रो हमारा है, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम मतलब एक बटे रो हो जाएगा व्युत्क्रम। तो विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को vishisht chalata कहते हैं। इसे कप्पा, ये कप्पा का निशान है कि नहीं बना हुआ है, अलग डिजाइन का है ये, ये कप्पा पढ़ते हैं इसके लिए, इसे कप्पा से प्रदर्शित करते हैं विशिष्ट चालकता को। तो हमारी डेफिनेशन है विशिष्ट प्रतिरोध मतलब रो के व्युत्क्रम को मतलब एक बटे रो को विशिष्ट चालकता कहते हैं, जिसे कप्पा से प्रदर्शित करते हैं। और इसकी इकाई है सेंट ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स या संकेत में ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स इसकी इकाई है। ठीक, नेक्स्ट है आणविक चालकता, मोलर कंडक्टिविटी।
किसी विलयन की मोलर चालकता या आणविक चालकता उन समस्त आयनों की चालकता है जो एक मोल विद्युत अपघट्य को भी एम एल में विलय करने पर उत्पन्न होती है। इसे लैम्डा एम से प्रदर्शित करते हैं। लैम्डा एम, यहाँ पे एम लिख लीजिए आप, लैम्डा एम बराबर के कप्पा, कप्पा मतलब विशिष्ट चालकता, और ये आयतन है, मतलब विशिष्ट चालकता और आयतन के गुणनफल को मोलर या आणविक चालकता कहते हैं। अर्थात किसी विलयन की विशिष्ट चालकता और आयतन के गुणनफल को मोलर चालकता कहते हैं। इकाई ओम इनवर्स वर्ग सेंटीमीटर मोल इनवर्स इसकी इकाई है। अगला देख लेते हैं तुल्यांक चालकता किसे कहते हैं। तो तुल्यांक चालकता में है किसी विलयन की तुल्यांक की चालकता उन समस्त आयनों की चालकता होती है, सेम टू सेम वैसे ही है, जो एक ग्राम तुल्यांक विद्युत अपघट्य को भी एम एल में विलय करने पर उत्पन्न होती है। इसे लैम्डा ई क्यू से प्रदर्शित करते हैं। इसमें भी वही है, लैम्डा ई क्यू बराबर कप्पा मतलब के इंटू we, अर्थात विशिष्ट चालकता और आयतन के गुणनफल को तुल्यांकी चालकता कहते हैं या उसके बराबर होती है। अर्थात किसी विलयन की तुल्यांकी चालकता विशिष्ट चालकता मतलब कप्पा विशिष्ट प्रतिरोध, ये जो विशिष्ट प्रतिरोध नहीं विशिष्ट चालकता है, और आयतन के गुणनफल को विशिष्ट चालक ये तुल्यांकी चालकता कहते हैं। इकाई क्या है इसकी, ओम इनवर्स वर्ग सेंटीमीटर ई क्यू जिसे तुल्यांक कहते हैं। ये इसका राइट आंसर है।